Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज हम Paper 1 में वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी जो होते हैं रिसर्च के, उसको डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। रिसर्च के दो बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर ये आते हैं जिनमें से ज़रूर एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस आते हैं। तो आपके कॉन्सेप्ट क्लैरिटी की श्योरिटी इस वीडियो में मैं देती हूँ एंड अगले वीडियो में हम इन्हीं के दो डिफरेंट टाइप्स के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को भी डिटेल में डिस्कस करेंगे।
Paper 1 के बेस्ट preparation के लिए कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूँ, जहाँ पर एग्जामिनेशन के difficulty level and latest questions के पैटर्न के अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन से पहले 100% आपका सिलेबस डेली लाइव लेक्चर्स के साथ कवर करवाने की श्योरिटी दी जाती है। आपके पास रिकॉर्डेड वीडियोस भी होंगे जहां पर आपके कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ एमसीक्यूज एंड पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करवाए जाएंगे, ताकि आपको एक क्लियर आइडिया मिलता रहे कि कौन से टॉपिक में से कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। मॉक टेस्ट अवेलेबल है जिसमें guaranteed as it is questions आएंगे एंड आपके फाइनल रिवीजन के लिए सभी स्टेट्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जिसमें से as it is questions exam में आते हैं। इसके लिए एक न्यू बैच भी हम लॉन्च कर रहे हैं मंडे से, तो आप सभी स्टूडेंट्स जल्दी से इस बैच को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करना है या फिर फ्री वीडियोस के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है। इसके ओवरव्यू के बाद आप सभी कंटेंट पर क्लिक करोगे तो फ्री वीडियोस अवेलेबल है जिनसे आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि हम कैसे पढ़ाते हैं। डिटेल्ड कोर्स आपको मिल जाएगा जहां पर हर एक यूनिट के सेपरेट फोल्डर्स हैं, जिससे आपको ये हेल्प हो जाएगी कि आप चाहो तो किसी भी यूनिट से अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। दोनों लैंग्वेजेस में आपको मॉक टेस्ट मिल जाते हैं। तो स्टूडेंट्स ये बेस्ट preparation प्लान है। इसके अलावा बाहर से आपको कुछ भी कहीं से भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के आंसर्स, वीडियो लेक्चर्स और ट्रिक्स के साथ यहाँ पर हर एक चीज आपको प्रोवाइड करवाई जाती है।
फर्स्ट क्वेश्चन है validity in research refers to what? So अनुसंधान में जो टर्म होती है वैधता, उसका क्या मतलब होता है? सो, देखो स्टूडेंट्स, रिसर्च की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसकी जो विशेषताएं हैं, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट विशेषता वैलिडिटी होती है। जब तक आपका रिसर्च वैलिड ना हो उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। सो, वैलिडिटी हमें ये बताती है कि जो भी काम एक रिसर्चर को करने के लिए दिया गया था, क्या एक रिसर्चर उस काम को सही से बिल्कुल एक्यूरेटली कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। मान लीजिए आप एक रिसर्चर हो, आपको कहा गया है क्लासरूम में स्टूडेंट्स के वेट का रिकॉर्ड बताना है कि बताइए क्लास में अगर 50 बच्चे हैं सबका कितना कितना वेट है, उसका एक रिकॉर्ड दीजिए। और आपने क्या किया, आपने गलती से स्टूडेंट्स के हाइट का रिकॉर्ड हमें दे दिया। इसका मतलब क्या है, जो काम आपको करने को कहा गया था आपने वो ना करते हुए कुछ और ही काम कर लिया। इसका मतलब है कि इस एग्जाम्पल में आपका रिसर्च इनवैलिड होगा। जो काम दिया है उसको सही से करोगे तो ही रिसर्च वैलिड माना जाएगा। सो ऑप्शंस यहाँ पर देख सकते हो, कंसिस्टेंसी यानी कि स्थिरता, एक्यूरेसी शुद्धता, रिलायबिलिटी यानी कि विश्वसनीयता और ऑल ऑफ द अबव। अभी मैंने आपको बताया validity is always related to accuracy.
करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है which of the following is also termed as generalisability और ट्रांसफरेबिलिटी, यानी कि सामान्यीकरण और हस्तांतरीकरणता क्या होती है रिसर्च में, ठीक है, किस चीज से ये रिलेटेड होती है ये कहा गया है। ऑप्शंस हैं एक्सटर्नल वैलिडिटी, रिलायबिलिटी, इंटररेटर या फिर नन ऑफ दी अबव। तो देखो एक चीज मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि जब भी सामान्यीकरण की बात की जाती है इसका मतलब है कि हम हमेशा वैलिडिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है, हम उसकी वैधता की बात कर रहे हैं। एंड जर्नलाइजेबिलिटी हमें ये बोलता है कि जो भी आपके रिसर्च का रिजल्ट आया है, कुछ भी आपका रिसर्च का टॉपिक ले लीजिए, आपने उस पर काम किया, उसका जो भी कंक्लूजन निकला है, जो भी आपका रिजल्ट आया है, उस रिजल्ट को अगर आप लोग किसी दूसरी जगह पर भी काम कर सकते हो, किसी दूसरी जगह पर भी जनरली यूज कर सकते हो उस रिजल्ट को, तो ही उस तो ही उस रिसर्च को जर्नलाइजेबल कहा जाता है। सो ये वाली जो प्रॉपर्टी है कि एक रिसर्च का रिजल्ट किसी दूसरी जगह पर, उस फील्ड के अलावा किसी दूसरी जगह पर भी यूज किया जाए, तो उसको कहा जाता है एक्सटर्नल वैलिडिटी, यानी कि बाह्य वैधता। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। अगला सवाल है which of the following is a measure of consistency, यानी कि निम्नलिखित में से स्थिरता को कैसे मापा जाता है। जैसे मैंने आप लोगों को फर्स्ट क्वेश्चन में बताया था कि आपकी वैलिडिटी किससे रिलेटेड होती है, ये होती है एक्यूरेसी से रिलेटेड। अगर मतलब आपका, आप सही से काम कर रहे हो, एक्यूरेटली काम कर रहे हो, तो ही रिसर्च वैलिड होगा। वैसे यहाँ पर पूछा गया है कि अगर आप स्थिरता से, आप कंसिस्टेंसी के साथ काम करते हो तो आपका रिसर्च वैलिड होगा, ऑब्जेक्टिविटी होगी, रिलायबिलिटी होगी या क्रेडिटेबिलिटी होगी। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कंसिस्टेंसी हमेशा रिलेटेड होती है रिलायबिलिटी से, ठीक है, स्थिरता हमेशा रिलायबिलिटी से जुड़ी हुई होती है। कैसे? रिलायबल होता है विश्वसनीय। इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपके ग्रुप में पाँच फ्रेंड्स हैं, चलिए और सिंपल करते हैं कि आपका कोई एक बेस्ट फ्रेंड है, आपको जब भी उनसे कुछ प्रॉब्लम, मतलब कुछ आप परेशानी में फंस गए, आप उनसे मदद मांगने गए, उन्होंने आपको हमेशा मना कर दिया, कभी-कभी छोटी-छोटी बात के लिए हाँ कर दी, बाकी बड़ी प्रॉब्लम में कभी उन्होंने आपका साथ नहीं दिया। तो क्या वो फ्रेंड आपके लिए विश्वसनीय है? क्या वो फ्रेंड आपके लिए रिलायबल है? बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर वो फ्रेंड कंसिस्टेंटली, स्थिरता से हर बार आपकी मदद करने आते, कंसिस्टेंट रहते, तो ही वो रिलायबल कहलाते। तो ऐसे आप याद रख सकते हो। बहुत इजी एग्जाम्पल के साथ बता रही हूँ। सो ये है कंसिस्टेंसी हमेशा रिलायबिलिटी से जुड़ी हुई होती है। अगला है which of the following refers to the extent to which the research outcome can be generalised and apply to other cases that are not under study.
अब देखो ये डायरेक्ट डेफिनेशन दी है किसकी, वैलिडिटी की। इसमें कहा है एक रिसर्च आउटकम्स, यानी कि आपने एक रिसर्च किया और उस रिसर्च का कोई आउटपुट आया, उसका कुछ रिजल्ट आया, उस रिजल्ट को आपने जर्नलाइज भी किया और किसी दूसरी स्टडी में, किसी दूसरी स्टडी में उसको अप्लाई भी किया, तो वो कौन सी वैलिडिटी होती है। अभी हमने पढ़ा internal, external, both one and two या फिर none of the above. So correct answer क्या होगा, जहाँ पर जर्नलाइज्ड टर्म आपको दिख जाती है, ठीक है, एंड किसी एक रिसर्च का रिजल्ट किसी अदर केसेस में इस्तेमाल किया जाता है, किसी दूसरी बाहर की स्टडी में इस्तेमाल किया जाता है, तो वो हमेशा होता है एक्सटर्नल वैलिडिटी, यानी कि बाह्य वैधता। सो ये है करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू। अगला सवाल है, it is important to remember that reliability is not measured, it is estimated. कि जो विश्वसनीयता होती है उसको मापा नहीं जाता, उसका बस अनुमान लगाया जाता है। अब जैसे आपके बेस्ट फ्रेंड का एग्जाम्पल हमने लिया था, आपकी बेस्ट फ्रेंड ने आपको कितनी बार आपका साथ देने से मना कर दिया, क्या ये आप मापोगे? नहीं मापोगे। आप बस उस चीज का एक एस्टिमेट लगाओगे कि भाई ज्यादातर समय वो मना ही करता है मदद करने से। तो इस स्टेटमेंट में यही बोला है कि रिलायबिलिटी को हर बार मापा नहीं जाता, उसका बस अनुमान लगा करके काम किया जाता है। सो करेक्ट आंसर है option number one, that is ये स्टेटमेंट हमेशा सत्य होती है। External validity in research refers to, ये बार बार क्वेश्चंस आए हैं सभी के सभी, तो अच्छे से समझ लीजिएगा। एंड इसी से रिलेटेड थ्योरी सेशन भी ऑलरेडी हमने लाइव ले लिया है, वो अगर अभी तक नहीं देखा तो Global Online ऐप को डाउनलोड करके लाइव सेशंस वाले फोल्डर में आप चेक कर सकते हो। एक्सटर्नल वैलिडिटी बोलती है कि अध्ययन जो है वो कठोर होना चाहिए, जो रिसर्च आप कर रहे हो वो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली आपको फॉलो करना चाहिए। द एक्यूरेसी ऑफ प्रोसीजर, जो काम आप कर रहे हो वो बिल्कुल सही तरीके से होना चाहिए। The relation of the research problem with the researcher's personal life, जो रिसर्चर है, जो शोध करता है, उनकी निजी जिंदगी से वो जुड़ा हुआ होना चाहिए रिसर्च का प्रॉब्लम। अगला है the extent of journalizability that the result provide, कि जर्नलाइजेबिलिटी से ये रिलेटेड होना चाहिए। सो करेक्ट आंसर है option number four, that is journalizability is always related to external validity. सही है, कुछ भी नहीं पढ़ना, टर्म याद रख ली, आंसर आपको मिल गया। ओके, तो ये छोटे-छोटे ट्रिक्स हैं जो आपको सिर्फ इस तरीके की क्लासेस में ही पता चल सकती हैं, सेल्फ स्टडी में ये चीजें नहीं पता चलती।
Imagining things as if they are real is known in research. Research में अगर हम किसी एक फैक्ट को सत्य मानकर अपनी रिसर्च में आगे बढ़ते जाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है? वर्चुअल रियलिटी, रेप्लिकेशन, रेफिकेशन और सिमुलेशन। ठीक है, तो ये होता है रीफिकेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है, एज इट इज क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में। Which of the following refers to the extent to which a research account is believable or appropriate with particular reference to the level of agreement between participants and the researchers? ठीक है, देखो इसमें कहा है रिसर्चर जो है, आप जैसे मान लीजिए पीएचडी कर रहे हो, आप रिसर्च करने जा रहे हो, रिसर्च अकाउंट इज बिलीवेबल यानी कि विश्वसनीय है और अप्रोप्रिएट भी है, सही से वो काम भी कर रहा है, ठीक है। एंड इसमें जो लेवल ऑफ एग्रीमेंट है दो रिसर्चर्स के बीच में वो भी बिल्कुल सही से काम कर रहा है, तो ये कौन सी प्रॉपर्टी है? क्रेडिटेबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, रिलायबिलिटी या फिर वैलिडिटी। सो ये है क्रेडिटेबिलिटी, विश्वसनीयता ही इसको कहा जाता है, ठीक है। It is defined as the extent to which the observed results represent the truth. जो रिजल्ट आपके रिसर्च का आया है, ठीक है, वो रिप्रेजेंट करता है सत्य को कि रिजल्ट बिल्कुल सही आया है। In the population we are studying and thus are not due to method, methodological errors. इसमें कहा है कि जो भी रिजल्ट आया वो बिल्कुल सत्य है और किसी भी तरह की पद्धतिगत त्रुटियों के कारण नहीं आया है। तो ये आपका होता है internal validity, sorry internal reliability, ये आपको बताता है, ठीक है, आंतरिक अविश्वसनीयता। इंटरनली अगर आपको विश्वास है कि जो कार्य आप कर रहे हो वो बिल्कुल सही कर रहे हो, कोई उसमें गलती नहीं है और जो रिजल्ट आपका आया है वो बिल्कुल सत्य पर आधारित है, सत्य रिसर्च पर आधारित है, इसमें कोई गड़बड़ घोटाला नहीं किया गया है, तो वो हमेशा इंटरनल रिलायबिलिटी ही होती है। Next is statement based question. Reliability is a necessary but insufficient condition for valid aspect of research tools. Statement 2 बोलती है validity is threatened when a test measures only the conduct construct it is designed to measure in a research. So ये है फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, दूसरी बिल्कुल गलत है। रिलायबिलिटी हर एक रिसर्च में बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है। जब तक आपका रिसर्च रिलायबल ना हो तब तक उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता।
ठीक है, एंड कल के सेशन में भी मैंने आप लोगों को एक चीज बताई थी जो आपको फिर रिपीट करवा रही हूँ कि रिसर्च अगर वैलिड है तो पक्का वो रिलायबल भी होगा। रिसर्च अगर वैलिड है तो वो रिलायबल भी होगा, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं होता कि रिसर्च अगर रिलायबल है तो वो वैलिड भी हो। कई बार हो भी सकता है, कई बार नहीं भी हो सकता है। ओके, सो ये थे आज के most important and most repeated questions. I hope students जो भी कॉन्सेप्ट्स मैंने आपके क्वेश्चंस के साथ क्लियर किए हैं वो आपको अच्छे से समझ आ गए हैं। अगर ये सेशन आपको पसंद आया है और चाहते हो कि सेशन को कंटिन्यू करूं या कोई आपकी डिमांड पे अलग सा टॉपिक है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। मैं ज़रूर आप सभी स्टूडेंट्स की हमेशा की तरह मदद करूंगी। So thank you so much everyone and I wish you all the very best.